Hello guys, welcome to APEX study. स्वागत है आप सभी का APEX STUDY में। आशा करता हूं दोस्तों आप सभी काफी अच्छे से होंगे तथा सीजीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा 2020-21 की शानदार तैयारी कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ से संबंधित महत्वपूर्ण आंकड़ों पर नजर डालेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने पर कहना चाहूंगा, यदि आपने हमारे चैनल APEX STUDY को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन के ऑल बटन को प्रेस करें। साथ ही इस वीडियो को लिखित डिटेल जो है आपको हमारे वेबसाइट www.apexstudy.co.in में मिल जाएगी। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए। चलिए दोस्तों पहला प्रश्न देखते हैं। समय बहुत कम है इसलिए ज्यादा समय ना लेते हुए पहला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य में सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र का वर्ष 2019-20 में कितने प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई? यानी कि जो सकल घरेलू उत्पाद में उत्पाद होता है उसमें कृषि क्षेत्र का जो है कितना प्रतिशत वृद्धि दर्ज किया गया 2019-20 में, तो कितना किया गया? 3.31% जो है वृद्धि दर जो है अनुमानित है कृषि क्षेत्र के लिए। और यदि औसत वृद्धि दर की बात करेंगे तो 4.99% है। ये औसत वृद्धि दर जो होता है 2012-13 से लेके 2019-20 के मध्य का निकाला जाता है। ठीक है, ये आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार ये सारे डेटा आपको बताए जा रहे हैं, क्योंकि अभी तो आया नहीं है, बजट के पहले आता है, अभी बजट तो आया नहीं छत्तीसगढ़ का। चलिए अगली बात करते हैं, वर्ष 2019-20 में राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र का योगदान कितना प्रतिशत है? यहाँ पे स्थिर भाव पे योगदान की बात की जा रही है, तो योगदान ध्यान रखिएगा 2019-20 में 16.81% है और वृद्धि दर जो है वो कितना बताया मैंने, 3.31%। अगला इसी प्रकार से बात कर लेते हैं, जो योगदान की और वृद्धि दर की बात है तो उद्योगों का बोलेगा तो उद्योगों में वृद्धि दर जो है वो कितना है, 4.94% है और योगदान उद्योग का 46.19% है। और औसत वृद्धि दर यदि पूछ दिया उद्योगों के क्षेत्र में तो 5.42% आपको बताना है। सारे आंकड़े 2019-20 के बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। सेवा क्षेत्र के बारे में पूछेगा कि भाई सकल घरेलू उत्पाद में, छत्तीसगढ़ के सकल घरेलू उत्पाद में सेवा क्षेत्र का कितना प्रतिशत अनुमानित वृद्धि दर है, तो अनुमानित वृद्धि दर 6.62% है, योगदान जो है 37% है और औसत वृद्धि दर 6.52% है। ठीक है, अब सेवा क्षेत्र में कौन कौन सा क्षेत्र है? रियल एस्टेट है, व्यापार, होटल, जलपान गृह है, वित्तीय सेवाएं होती हैं, लोक प्रशासन के क्षेत्र, ये सभी में सर्व, ये सभी का जो है ना क्षेत्र का सर्वाधिक भागीदारी होता है सेवा क्षेत्र में। और इन सेवा क्षेत्र में कौन सा ऐसा सेक्टर है जिसमें उछाल आया है, वृद्धि हुई है, तो संचार में आया है, लोक प्रशासन में आया है, भंडार में आया है और परिवहन ट्रांसपोर्टेशन में आया है, जिसमें रेल को छोड़ देना है, रेल को छोड़ देना है, बाकी परिवहन को इंक्लूड कर लेना है। तो इन क्षेत्रों में संचार, लोक प्रशासन, भंडार और परिवहन में तेजी से वृद्धि आई है और इसी कारण इस 2019-20 के वित्तीय वर्ष में जो है सकल घरेलू उत्पाद में जो सेवा क्षेत्र है ना वो आगे बढ़ा है। देखो कृषि में मात्र तीन दशमलव तीन एक प्रतिशत की औसत वृद्धि, माफ कीजिए वृद्धि दर देखी गई है अनुमानित। उद्योग में चार दशमलव नौ चार प्रतिशत वृद्धि दर देखी गई है, लेकिन सेवा क्षेत्र में छह दशमलव छह दो प्रतिशत जो है वृद्धि दर है। मतलब कि सबसे ज्यादा वृद्धि दर जो है कृषि, उद्योग और सेवा में देखें तो सेवा क्षेत्र का है। उसका कारण क्या है? संचार, लोक प्रशासन, भंडार और परिवहन में तेजी से वृद्धि हुई है। तो ये आप आंकड़े जो है ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में वर्तमान में उचित मूल्य की कितनी दुकानें कार्यरत हैं? तो शहरी क्षेत्र में एक हजार दो सौ इकसठ जो है उचित मूल्य की दुकानें हैं और ग्रामीण क्षेत्र में ग्यारह हजार पैंतालीस उचित मूल्य की दुकानें कार्यरत हैं, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है इसी से संबंधित, छत्तीसगढ़ में वर्तमान में कुल कितने राशन कार्ड धारी व्यक्ति हैं? तो कितने लोग हैं? पैंसठ राशन कार्ड धारी छत्तीसगढ़ में हैं। अगला प्रश्न है, वर्ष 2019-20 में राज्य में कुल कितने धान उपार्जन केंद्र बनाए गए थे? 19-20 में पूछ रहा हूं, 19-20 में कितने बनाए गए थे? 2048 उपार्जन केंद्र बनाए गए थे, जहां धान ले जाके किसान अपना देते हैं। तो 2048 19-20 में था और अब जो है 2020-21 में कितने बनाए गए हैं ये भी ले लेते हैं। तो दो सौ सत्तावन नए धान उपार्जन केंद्र बनाए गए हैं, दो सौ सत्तावन नए धान उपार्जन केंद्र बनाए गए हैं। तो टोटल अगर बोलोगे तो इस वर्ष तेईस सौ पांच मतलब दो हजार तीन सौ पांच जो है दो हजार बीस इक्कीस में धान उपार्जन केंद्र की संख्या थी। और ये जो धान वगैरह की खरीदी जो है कब से प्रारंभ की गई छत्तीसगढ़ में? इस वर्ष एक दिसंबर, ए, माफ, हाँ, एक दिसंबर 2020 से लेके 31 जनवरी 2021 तक दो महीने का समय दिया गया सरकार के द्वारा। एक, एक दिसंबर 2020 से 31 दिसंबर 2021 तक जो है धान की खरीदी की गई थी, ठीक है, या की जा रही है, हाँ की गई, ठीक है ना, की गई, अब तो जनवरी बीत गया। चलो अगली बात कर लेते हैं। वर्ष 2019-20 में सहकारी समितियों के माध्यम से कृषि ऋण माफी योजना के अंतर्गत कुल कितने करोड़ रुपए के ऋण माफी किए गए हैं? ठीक है, तो जो कृषि ऋण अभी माफ किए गए सरकार के द्वारा जो उन्नीस बीस में कितने करोड़ किए गए हैं? पांच हजार दो सौ साठ दशमलव पांच शून्य करोड़ रुपए। कितना किया गया? पांच हजार दो सौ साठ दशमलव पांच शून्य करोड़ रुपए जो है ये कृषि ऋण जो है ये माफ किया गया है, ये ध्यान रखना है। और ये सब जो है, अगर ऐसा प्रश्न पूछ देते हैं आप लोगों से कि छत्तीसगढ़ में कृषकों को ब्याज मुक्त ऋण व्यवस्था कृषि साख समितियों के माध्यम से कब से लागू है, ठीक है, मैं फिर से बोल देता हूं, छत्तीसगढ़ में कृषकों को ब्याज मुक्त ऋण व्यवस्था कृषि साख समितियों के माध्यम से कब से लागू है? तो कब से लागू की गई है ये? 1 अप्रैल 2014 से जो है ये लागू की गई है। अल्पकालीन ऋण होते हैं ये, ठीक है। और इस वर्ष जो है मतलब 2019-20 में कितना माफ किया गया? 5260.50 करोड़ करोड़ रुपए जो है ये माफ किए गए थे। अगली बात करते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य में वर्तमान में कुल कितने कृषि उपज मंडियां संचालित हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं। अभी देख रहे हो देश में क्या हाल है, कृषि मंडी को लेके, एमएसपी को लेके खूब ज्यादा बवाल चल रहा है। हो सकता है छत्तीसगढ़ में पूछ दे भाई यहाँ कितनी कृषि मंडियां हैं, तो 69 है ना, 69 जो है कृषि मंडियां हैं और उप कृषि उपज मंडी जो है 118 है, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है फैक्ट हैं, आपके परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। अगली बात करते हैं, राज्य के कुल कितने प्रतिशत जल क्षेत्र में मछली पालन व्यवसाय विकसित किया जा चुका है? तो कितने प्रतिशत जल क्षेत्र में किया जा चुका है? चौरानवे दशमलव छह छह प्रतिशत, ninety four point six six percent area में जो है जल क्षेत्र में जो है मछली पालन व्यवसाय विकसित किया जा चुका है, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य की वर्तमान औद्योगिक नीति की अवधि क्या है? तो ये अवधि जो है 2019 से 24 तक की है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य में वर्तमान में शुद्ध पेयजल हेतु कितने सोलर पंप कार्यरत हैं? तो कितने हैं? 6874 सोलर पंप हैं जो शुद्ध पेयजल हेतु कार्यरत हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, छत्तीसगढ़ में 10 आकांक्षी जिले कौन कौन से हैं? तो ये प्रश्न का भी आंसर आपको पता रहना चाहिए कि छत्तीसगढ़ में जो है वर्तमान में 10 आकांक्षी जिले हैं, कोरबा, राजनांदगांव, महासमुंद, इसके अलावा जो है उत्तर बस्तर कांकेर, कोंडागांव, बस्तर, नारायणपुर, दक्षिणी बस्तर दंतेवाड़ा, सुकमा और बीजापुर। देखिए सीधा सीधा उत्तर बस्तर कांकेर याद न करके आप कांकेर याद कर लेना, और इधर दक्षिणी बस्तर याद ना करके दक्षिणी बस्तर ना बोल के सीधा दंतेवाड़ा, ठीक है। कोरबा, राजनांदगांव, महासमुंद, कांकेर, कोंडागांव, बस्तर, नारायणपुर, दंतेवाड़ा, सुकमा और बीजापुर 10 आकांक्षी जिले हैं छत्तीसगढ़ राज्य में। अगला प्रश्न है दोस्तों, छत्तीसगढ़ में पेयजल हेतु सर्वाधिक उपयोग किया जाने वाला साधन कौन सा है? तो कौन सा है? हैंड पंप। अंठावन दशमलव चार प्रतिशत हैंड पंप के द्वारा जो है छत्तीसगढ़ में पेयजल की आपूर्ति होती है, ध्यान रखिएगा। अगला काफी इंपॉर्टेंट है, वर्ष 2019-20 के अनुसार राज्य की प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? तो 19-20 का ही आंकड़ा मैं आपको बता रहा हूं, कितनी थी? अंठानवे हजार दो सौ इक्यासी, ठीक है, रुपए, अंठानवे हजार दो सौ इक्यासी रुपए प्रति व्यक्ति आय है। अगली बात करते हैं दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य में वर्ष 2019-20 में कितने टन मत्स्य उत्पादन किया गया? मछली का प्रोडक्शन जो है कितना किया गया? तो ये है दो लाख नब्बे हजार नौ सौ छिहत्तर दशमलव तीन छह टन। ठीक है, दो लाख नब्बे हजार नौ सौ छिहत्तर दशमलव तीन छह टन। कैसे याद करोगे? समझ लेना, दो लाख नब्बे हजार रुपया किलो जो है मछली बाजार में बिक रही है। ऐसे करके कुछ याद कर लेना आप लोग तो जल्दी याद हो जाएगा। ठीक है, और मत्स्य के लिए कितना प्रतिशत जल क्षेत्र जो है विकसित किया जा चुका है? चौरानवे दशमलव छह छह प्रतिशत विकसित किया जा चुका है। काफी इंपॉर्टेंट है ये फैक्ट, आप ध्यान में रखिएगा। चलिए अगली बात कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ में वर्ष 2020-21 में धान उपार्जन केंद्र कितने बनाए गए हैं? तो ये प्रश्न रिपीट हो रहा है, फिर से बोल दूं मैं आपको, कितने बनाए गए हैं? 2305 जो है कुल धान उपार्जन केंद्र बनाए गए हैं। इस वर्ष दो सौ सत्तावन जो है नए बनाए गए थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्ष 2020 में धान का समर्थन मूल्य कितना रहा? तो वर्ष 2020-21 के लिए धान का समर्थन मूल्य जो है छत्तीसगढ़ राज्य में पच्चीस सौ रुपए प्रति क्विंटल ही रहा। ठीक है, जिसका तस से पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल रखा गया है। अब पूछ सकते हैं प्रश्न, भाई कितना आ, इनका लक्ष्य है धान खरीदी का? तो देखो ऐसा है कि राज्य में जो है दो आंकड़े आए हैं, मैं आपको दोनों बता देता हूं। एक जगह लिखा हुआ था कि 100 लाख टन जो है धान खरीदेगी छत्तीसगढ़ सरकार, और एक जगह न्यूज में जो बात करें, न्यूज में आया था कि 90 लाख टन जो है सरकार छत्तीसगढ़ राज्य जो है धान की खरीदी करेगी। तो दोनों ही आंकड़े आप ध्यान में रखिएगा, दोनों ही आ, पता चल जाएगा। और आर्थिक सर्वेक्षण में तो अभी आया नहीं है तो मैं बता ही नहीं सकता कि इस वर्ष कितना है, तो मैं ये न्यूज के अकॉर्डिंग बता दिया आपको, दोनों ध्यान रखिएगा। एक जगह 100 लाख टन धान की खरीदी भी आया है और एक जगह न्यूज में 90 लाख टन धान की खरीदी भी आया है। चलिए दोस्तों आ, अगली बात कर लेते हैं। अच्छा, समर्थन मूल्य पे और थोड़ा सा बात करते हैं। पच्चीस सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से जो है छत्तीसगढ़ शासन जो है बीस इक्कीस में जो है धान की खरीदी कर रहा है, एक दिसंबर 2020 से लेकर इकतीस जनवरी 2021 तक। अब जो है सामान्य धान जो है वो अठारह सौ अड़सठ रुपया, यानी कॉमन धान का मूल्य जो है अठारह सौ अड़सठ रुपया और ए ग्रेड धान भी होता है वो अठारह सौ अट्ठासी रुपया रहा। ठीक है, मक्का जो अठारह सौ पचास रुपया रहा, ये भी ध्यान रखेगा। तिरपन रुपया जो है इस वर्ष बढ़ाया गया है केंद्र सरकार के द्वारा। अब देखिए थोड़ी सी इसकी जानकारी लेते हैं। यहाँ तो अठारह सौ अड़सठ रुपया दे रहा है और छत्तीसगढ़ शासन जो है पच्चीस सौ रुपए के हिसाब से जो है धान को खरीदती है। तो अंतर की जो राशि वो राज्य शासन देती है, राज्य सरकार जो है किसानों को देती है। तो राज्य सरकार जो है चार किस्तों में जो है ये राशि को देती है, चार किस्तों में। ठीक है, तो मैं मेरे सामने तीन डेट हैं, चौथा डेट तो अभी डिक्लेयर नहीं किया गया है पिछले टाइम का। देखो, एक 21 मई को देती है, दूसरा 20 अगस्त को, और अपना छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस 1 नवंबर के दिन में, ये तीन दिन तो दे चुकी है। और ये दो दिन जो है 21 मई ये राजीव गांधी जी की पुण्यतिथि है, 20 अगस्त राजीव गांधी जी का जन्म दिवस है और 1 नवंबर राज्य का स्थापना दिवस है। तो ये तीन चार किस्त में देती है, तो तीन किस्त तो इन दिनों में बांट चुकी है। चौथा किस्त जो है लमसम 21 मार्च और इसके आसपास हो सकता है मिले, ठीक है ना। तो ये चार किस्त में राज्य शासन जो है अंतर की राशि देती है। कौन से अंतर की राशि? जो डिक्लेयर रहता है केंद्र सरकार के द्वारा कि इतना रुपया में हम धान खरीदेंगे, और यहाँ छत्तीसगढ़ शासन पच्चीस रुपए में खरीदती है, बढ़ा के खरीदती है, तो जो अंतर की राशि होती है उसको शासन, छत्तीसगढ़ शासन जो है चार किस्तों में दे देती है, ठीक है ना। चलिए और साथ में थोड़ा सा और बात कर लेते हैं। इस वर्ष जो है 2020-21 में जो धान खरीदी एक दिसंबर से लेकर 31 जनवरी 2021 तक की जा रही है, इसमें जो है कुल जो है छत्तीसगढ़ में इक्कीस लाख उनतीस हजार सात सौ चौसठ किसानों ने पंजीयन करवाया। कितने लोगों ने करवाया? इक्कीस लाख उनतीस हजार सात सौ चौसठ लोगों ने पंजीयन करवाया। करीब 22 लाख किसानों का एस्टिमेट था, पर इक्कीस लाख उनतीस हजार सात सौ चौसठ लोगों ने पंजीयन करवाया है 2021 के लिए। इसमें नए किसान कितने जुड़े हैं? दो लाख उनसठ हजार, सॉरी उनचास है, ठीक है ना। दो लाख उनचास हजार किसानों ने जो है इस वर्ष जो है पंजीयन कराया है। ये नए किसान हैं और इनको टोकन सिस्टम दिया जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। आजकल टोकन सिस्टम देते हैं, तो जो टोकन सिस्टम देते हैं ना, तो जो टोकन में कितने दिनों के लिए वैलिड रहता है, तो सात दिवस के लिए वैलिड रहता है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और इसके अलावा जो कुछ इसमें और है कि जैसे अभी कुछ अन्य जो रबी की फसल होती है, इसमें भी जो है समर्थन मूल्य को बढ़ा दिया गया है। तो इसकी जो लिस्ट है ना, मैं आपको वीडियो में नहीं बताऊंगा, मेरे टेलीग्राम में जाइएगा, वहां पे मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा शाम तक, वहां जाके आप देख लीजिएगा। क्योंकि ज्यादा कुछ वीडियो में डालने से जो है ना आपका भी समय थोड़ा सा वेस्ट हो सकता है, वीडियो भी लंबा बनता है। चलो फटाफट अगली बात करते हैं। छत्तीसगढ़ की कितनी कृषि मंडियों को राष्ट्रीय कृषि बाजार से जोड़ा गया है? काफी महत्वपूर्ण है। तो छत्तीस देखो, देश में केंद्र सरकार ने देश के कुल पांच सौ पचासी कृषि मंडियों को चिन्हित किया है, जिसमें से राज्य के चौदह कृषि मंडियों को जो है राष्ट्रीय कृषि बाजार पोर्टल से जोड़ दिया गया है। पोर्टल होता है राष्ट्रीय कृषि बाजार पोर्टल, उसमें जोड़ दिया गया है। दो चरणों में जोड़ा गया। दो हज़ार सोलह में जो है आपके पांच कृषि मंडियों को जोड़ा गया। कौन कौन से? राजनांदगांव, कबीरधाम, भाटापारा, कुरुद और नवापारा। राजनांदगांव, कवर्धा, भाटापारा, कुरुद और नवापारा, ठीक है। ये प्रथम चरण में पांच को जोड़ा गया और दो हज़ार सत्रह में द्वितीय चरण में जो है रायपुर, दुर्ग, धमतरी, बिलासपुर, जगदलपुर, राजिम, बालोद और रायगढ़ को जोड़ा गया। इस प्रकार से कुल इन सभी को जो है वर्तमान में राष्ट्रीय कृषि बाजार पोर्टल से जोड़ दिया गया है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न का बात करते हैं। छत्तीसगढ़ में शक्कर कारखानों को उनकी पेराई क्षमता के अनुसार जमाओ, मतलब कितना प्रोडक्शन होता है, कितना क्या होता है, उसके अनुसार से जमाना है। ऐसे कुछ प्रश्न घुमा के आ गया, इसलिए मैं ले लिया हूं, मुझे अच्छा लगा प्रश्न। देखो पहले नंबर पर सबसे ज्यादा जो पेराई होता है कौन से शक्कर कारखाने में होता है? भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना रमहेपुर कबीरधाम में। यहाँ पे पैंतीस सौ टीसीडी क्षमता का ये है कारखाना, यहाँ पे इतना पेराई होता है। सेकंड नंबर पे मां महामाया सहकारी शक्कर कारखाना केरता सूरजपुर आता है, जहां 2500 टीसीडी आता है। और सेम इसी के समकक्ष जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल सहकारी शक्कर कारखाना पंडरिया कबीरधाम, ये भी जो है 2500 टीसीडी क्षमता का है। चौथे क्रम पे जो आता है मां दंतेश्वरी मैया सहकारी शक्कर कारखाना करका भाटा बालोद, जो कि 1250 यानी कि 1250 टीसीडी क्षमता का है। तो पहले नंबर पे अगर पेराई के अनुसार या क्षमता के अनुसार पूछेगा तो भोरमदेव शक्कर कारखाना, दूसरा तीसरा आपका महादेव या फिर महामाया और सरदार वल्लभ भाई पटेल भी हो सकता है, ये ऊपर नीचे भी हो सकता है ना। सेकंड नंबर पे वल्लभ भाई पटेल और तीसरे पे महामाया देगा तो भी एक ही बात है, क्योंकि दोनों का सेम है। चौथा जो है दंतेश्वरी मैया सहकारी शक्कर कारखाना, ध्यान रखना है बालोद वाला। अगला प्रश्न है दोस्तों, छत्तीसगढ़ की किस जिले में मक्का प्रसंस्करण की स्थापना की जाएगी? मक्का प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जा रही है, उद्योग की स्थापना की जा रही है, कहां की जा रही है? ग्राम कोकड़ी, जिला कोंडागांव। करीब 300 टन क्षमता का जो है प्रसंस्करण इकाई यहाँ पे लगाया जा रहा है। सारा चालू हो गया प्रक्रिया, ठीक है ना। तो ये प्रश्न आप ध्यान में रखिएगा, थोड़ा अच्छा लगा तो ले लिया मैंने। अगला प्रश्न है दोस्तों, एथेनॉल प्लांट की स्थापना कहाँ की जा रही है? ठीक है, तो ये तो करने के लिए कई जगह प्रस्तावित है, लेकिन प्रथम दृष्टिकोण में या पहले जो है कहाँ की जा रही है? भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना रमहेपुर कबीरधाम में 40 के एल पी डी की क्षमता वाला यहाँ पे ये एथेनॉल प्लांट यहाँ पे लगाया जाएगा, आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना राज्य में कब से लागू है? तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना राज्य में वर्ष 2016 से लागू है, ध्यान में रखना है। ये काफी इंपॉर्टेंट डेटा है। अभी आप जानते हो किसानों का बहुत ज्यादा चक्कर चल रहा है, उससे जुड़ा जो भी है यहाँ छत्तीसगढ़ में सब हमने ले लिया है। अगली बात करते हैं, छत्तीसगढ़ में कितने प्रतिशत कृषि जनसंख्या कृषि पे निर्भर है? तो राज्य में 80 प्रतिशत जो है कृषि जनसंख्या है, ठीक है, जो कृषि पे डिपेंड करती है, ठीक है। यानी कितने किसान? सैंतीस दशमलव चार छह लाख कृषक परिवार छत्तीसगढ़ में है। कितने हैं? सैंतीस लाख दशमलव चार छह, ठीक है, कृषक परिवार है ना। इसमें से कितने लोग धान बेचते हैं? 20 लाख 21 लाख लोग धान बेचते हैं। बाकी सोचो अलग अलग प्रोडक्शन करते हैं, छोटे मोटे किसान है पूरे, है ना। तो सैंतीस दशमलव चार छह लाख कृषक परिवार कुल हैं छत्तीसगढ़ में। अब इन सैंतीस दशमलव चार छह लाख कृषक परिवार में ना छिहत्तर प्रतिशत लघु एवं सीमांत श्रेणी के किसान हैं, ठीक है, याद रखो छिहत्तर प्रतिशत लघु एवं सीमांत श्रेणी के किसान है, क्योंकि छोटे किसानों का मुद्दा भी जो है कृषि बिल में गरमाया हुआ है। तो अपने यहाँ छिहत्तर प्रतिशत जो है छोटे यानी कि लघु एवं सीमांत श्रेणी के किसान हैं।
अब इसी से रिलेटेड दूसरा है कि राज्य में कितना प्रतिशत सिंचाई क्षमता उपलब्ध है, तो राज्य में 36% सिंचाई क्षमता उपलब्ध है। इसी 36% में से सबसे ज्यादा 52% जलाशय या नहरों से सिंचाई की जाती है और इसी 36% में से सेकंड नंबर पे 29% जो है नलकूपों से सिंचाई की जाती है। ठीक है, अधिकांश जो यहाँ की खेती है वर्षा पे ही निर्भर है। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अधिकांश जो है डिपेंड जो है यहाँ का एग्रीकल्चर राज्य का अभी भी वर्षा पे है, क्योंकि मात्र 36% ही सिंचाई क्षमता राज्य में है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, सीमांत कृषकों को सिंचाई हेतु कूप एवं पंप की स्थापना के लिए मां शाकंभरी योजना कब प्रारंभ की गई? तो कब की गई थी? वर्ष 2005 और 6 में ये योजना जो है प्रारंभ की गई थी। ठीक है, ये ध्यान में आपको रखना है। और अंतिम जो है प्रश्न मैं ले रहा हूं, इसको भी डिटेल कर देता हूं। देखिए, नरवा गरुआ घुरुआ बाड़ी कार्यक्रम किस योजना के तहत संचालित है? तो कौन सी योजना के अंतर्गत ये सब है? सुराजी गांव योजना। राज्य में सुराजी गांव योजना है, इसके अंतर्गत ये संचालित है। अब थोड़ा इसके डेटास को जो है आप ध्यान से देखिए। नरवा में जो है शुरू में 550 नालों का चयन किया गया था कि हम भाई 550 नालों को ठीक ठाक करेंगे। इसके बाद गरुआ में जो है 1903 ग्राम पंचायतों का चुनाव किया गया है। गरुआ घुरुआ के अंतर्गत जो है प्रथम चरण में 1916 ग्राम पंचायतों का जो है चयन किया गया है और बाड़ी के अंतर्गत जो है 2012 ग्राम पंचायतों का जो है चयन किया गया था कि इसको जो है हम इस तरह से ठीक ठाक करेंगे, सुधार करेंगे। अब जो है मैं आपको इसके अंदर की और डिटेल बताता हूं कि वर्तमान में क्या प्रगति है। यहाँ पे देखिए, नरवा के अंतर्गत जो है वो नाला निर्माण किया गया है 680, ठीक है, 2852 अभी जो है कार्य प्रगति पे है जहां पे, ठीक है। देखो आप फिर से समझो, वो उस प्रथम चरण में शुरू किया था, जो अभी डेटा बताया ना आपको, वो प्रथम चरण में उसको जो है इंक्लूड किया गया था कि इतने इतने को हम करेंगे, 550 नालों का चयन करेंगे, लेकिन कितना कर दिया गया है वर्तमान में 680, और कितने का जो है कार्य प्रगति पे है 2852। गरुआ के अंतर्गत जो है गरुआ में 1903 ग्राम पंचायतों का सिलेक्शन शुरू में किया गया था, अभी जो है 1661 संचालित गौठान बनाए जा चुके हैं और 3509 जो है और स्वीकृत किए जा चुके हैं। इसी प्रकार से घुरुआ के अंतर्गत जो है पहले चरण में 1916 ग्राम पंचायतों का चयन किया गया था, अब इसके अंतर्गत देखो 3167 वर्मी टाके बना दिए गए हैं, तीन सौ पंचानवे बायोगैस संयंत्र निर्मित कर दिए गए हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बायोगैस संयंत्र तीन सौ पंचानवे घुरुआ के अंतर्गत निर्मित कर दिए गए हैं। और बाड़ी के अंतर्गत यदि बात करेंगे तो 25,005 नई बाड़ियां और चौवालीस हजार एक सौ तिरालीस पुरानी बाड़ियों का कार्य जो है पूर्ण किया जा चुका है।
ठीक है, तो ये आंकड़े जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इतने कम समय में एक एक नजर आप देख लेना, थोड़ा दिमाग में थोड़ा बहुत तो रहेगा ही आपके। और याद करने का सही तरीका है कि ये जो डेटा है ना किसी का नाम हम रख देना तो जल्दी जल्दी याद हो जाएगा। तो आशा है दोस्तों आपको वीडियो काफी पसंद आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमें कमेंट कीजिए। साथ ही और भी जुड़े जुड़े जो भी इंपॉर्टेंट कुछ मिल रहे हैं मुझे वो सब मैं अभी टेलीग्राम पे आजकल मैं डाल दूंगा, उसको भी एक नजर देख लीजिएगा। तब तक के लिए thank you and all the best, और काफी अच्छे से पढ़ाई कीजिए। धन्यवाद।